आज की हमारे टॉपिक है पोटेंशियोमीटर के टॉपिक को हम आगे बढ़ा रहे हैं। To measure the EMF of two cells, दो सेलों का बीच का जो ईएमएफ है उनको मेजर करना हो या पर आपने कंपैरिजन करनी हो तो सर्किट तो हमने पीछे बना लिया था, एक सिंपल सा सर्किट जिसको हम प्राइमरी सर्किट भी बोलते हैं। ये रियोस्टेट आप एमीटर भी लगा सकते हो करंट को मेजर करने के लिए, लेकिन पोटेंशियोमीटर में से करंट ड्रा करता नहीं। तो इसी तरह से आपने, आप इसको डायरेक्ट भी जोड़ सकते हो, आप इसको ऊपर से ले आके भी आप कनेक्ट कर सकते हो इस तरह से। यहाँ पर एक की का ऑप्शन दिखा दो, आप चाहे सीधे डायरेक्ट नीचे से कनेक्ट कर दो। ये रजिस्टिव वायर है, इसके ऊपर लिखा एक स्केल होती है जिसके ऊपर लिखा मिलता है जीरो से लेकर के हंड्रेड तक के, इस तरह से आप दिखा सकते हो जीरो टेन ट्वेंटी इस तरह से। तो ये रजिस्टिव वायर है, ये दो टर्मिनल है आपके। अब दो सेलों का ईएमएफ अगर आपने कंपेयर करना हो तो मैं मेन सर्किट यहीं से उठाऊंगा इसका। एक सेल ये लगा दी जिसका E M F E one है, सेकंड सेल हमने ये कनेक्ट कर दी जिसका E M F E two है, इसको भी के वन की से कनेक्ट कर दिया। एक की तो यहाँ पर है तो मेन की सर्किट के अंदर तो, और एक की टू हमने यहाँ पर लगा दिया, और आगे जाके इन दोनों को हमने गैल्वेनोमीटर से कनेक्ट कर दिया। ये गैल्वेनोमीटर है और गैल्वेनोमीटर का एक जो टर्मिनल है आपका वो हमने जॉकी से कनेक्ट कर देंगे। गैल्वेनोमीटर में जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप समझना चाहो, मान लिया एक सेल ये है, मान लिया इसका टेन वोल्ट ई एम एफ है, एक सेल ये है, सपोज करो इसका मान लिया फिफ्टीन वोल्ट ई एम एफ है, एक गैल्वेनोमीटर आपने कनेक्ट कर दिया। तो इस गैल्वेनोमीटर की जो डायरेक्शन होगी आपकी, जो गैल्वेनोमीटर को हम रिप्रेजेंट करना चाहते हैं कि क्या डायरेक्शन होगी इसकी, तो एक बार तो ये साइड में डिफ्लेक्शन दिखाएगा, एक बार ये अपोजिट में डिफ्लेक्शन दिखाएगा। नॉर्मली बात है, अगर सपोज करो इस सिचुएशन के अंदर अगर पंद्रह से दस हज़ार डायरेक्शन आपकी ये भी हो रही है, तो अगर ये आउटवर्ड में डायरेक्शन दिखा रहा है और अगर मैं इसको ट्वेंटी वोल्ट कर देता हूँ, डायरेक्शन इसकी उल्टी हो जाती है, तो फिर गैल्वेनोमीटर अपोजिट में डिफ्लेक्शन दिखाएगा। लेकिन एक ऐसी स्टेज भी आ जाएगी, देखो जब ये उस साइड से इस साइड से ये इस साइड आ रहा था तो एक बार तो ये बिल्कुल आपका वर्टिकल हुआ है, यानी नल पॉइंट के ऊपर जरूर आया। वो नल पॉइंट किस स्टेज के ऊपर होया था, जब ये बीस से पंद्रह तरफ सप्लाई होता जा रहा था ट्वेंटी वोल्ट से फिफ्टीन की वोल्ट, तो घटते घटते ये बढ़ता गया, एक ऐसी स्टेज आ जाएगी जहाँ पर दोनों का ईएमएफ आपका इक्वल हो जाएगा और उस स्टेज के ऊपर जो पॉइंट होगा वो आपका नल पॉइंट होगा और वहीं से हम उसकी लेंथ को मेजर करेंगे। क्लियर? यानी ईएमएफ को बढ़ाते रहोगे, करंट आपका घटता रहेगा, एक चीज़ को बढ़ा रहे हो चीज़ घट रही है, तो घटते घटते एक ऐसी स्टेज आ जाएगी कि दोनों सेलों का जब ईएमएफ आपका कंपेयर हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, तो उसमें से गैल्वेनोमीटर में से कोई करंट ड्रा नहीं करेगा और उसी स्टेज के ऊपर हमने वो लेंथ मेजर करनी है, बैलेंसिंग लेंथ जिसको बोलते हो, जिस पे नल पॉइंट आपने डिटरमाइन किया है। लेकिन हमने यहाँ पर दो सेलों के बीच कंपेयर करनी है, तो एक बार तो के वन को क्लोज करो। जब के वन को आपने क्लोज किया, के को तो आपने डालना ही डालना सर्किट में, तो मेन सर्किट में है। जब के वन को क्लोज करोगे तो फिर ई वन अपना सर्किट में काम करना स्टार्ट कर देगी, यानी ई वन ऑपरेट हो जाएगी, ई वन डिलीवरिंग देना स्टार्ट कर देगी। तो उस समय ई वन आपकी ऑपरेट होगी जब हमने के वन को क्लोज किया। अब फिर हमने नल पॉइंट देखा इस जोकी की सहायता से, इस रजिस्टिव वायर के ऊपर कि कहाँ तक, किस पॉइंट के ऊपर ये नल पॉइंट दिखा रहा है। तो सपोज करो आपने मान लिया कोई लेंथ है, या यहाँ पर मान ली मैंने यहाँ पर दिखा रहा है, तो ये यहाँ से यहाँ तक की बैलेंसिंग लेंथ है, इसको हमने एल वन मान लिया।
क्लियर। फिर इस के वन को तो हमने क्लोज कर, ओपन कर दिया, निकाल लिया, के टू को डाल दिया, के टू को हमने क्लोज किया, यानी के टू को इसके अंदर डाल लिया, तो के टू जो सर्किट में फिर अपनी ये cell ऑपरेट होना स्टार्ट हो जाएगी। भाई ये स्विच ऑन करोगे तो ये काम करेगा, ये स्विच ऑन करोगे तो ये काम करेगा, ये फैन का ऑन करोगे तो फैन चलेगा, बल्ब का ऑन करोगे तो बल्ब, और एलईडी का तो एलईडी, तो वही सिचुएशन के वन के टू है। तो अब यहाँ पर हम कंपेयर करा अगर कि जो ई टू cell है आपकी, फिर इस जब हमने इसको डाला तो फिर हमने नल पॉइंट नोट किया कि ई टू का ई एम एफ के अकॉर्डिंग नल पॉइंट कहाँ पर बैलेंस हो रहा है आपका, तो उसको हमने एल टू मान लिया लेंथ को, जहाँ पर भी आपका नल पॉइंट आया है ई टू के कारण या इसके ई एम एफ के कारण, और इसके ई एम एफ के कारण जो नल पॉइंट आया था आपका वो आया है आपका एल वन लेंथ पे, इसके कारण एल टू लेंथ पे, तो इनको हटा के कॉन्स्टेंट लगा लो, तो E one is equal to K into L one और E two is equal to K into L two, K से के कैंसिल हो जाएगा, कॉन्स्टेंट है, वन वैल्यू पुट कर दो, या तो रिलेशन आ गया E one by E two is equal to L one by L two. तो दो सेलों के बीच का आप ई एम एफ भी कंपेयर कर सकते हो, E one by E two is equal to L one by L two. E one निकालना हो ई टू साइड में आ जाएगा, ई टू निकालना हो ई वन आ जाएगा, लेंथ नोट करनी हो आप लेंथ डिटरमाइन कर सकते हो। तो इस तरह दो सेलों के बीच की कंपेरिजन की जा सकती है। अगर आपने इंटरनल रेजिस्टेंस डिटरमाइन करनी हो, next application to determine the internal resistance, तो फिर आप क्या करते हो कि एक बार सर्किट को आप, मैं नीचे नीचे का सर्किट एक बार अलग से बना देता हूँ, ये बिल्कुल निचला निचला जो सर्किट है आपका, एक cell का ई एम एफ हमने ये लगा दिया। इसी तरह से cell है तो आप चाहे यहाँ पर भी दिखा सकते हो, नहीं, नहीं मैं नीचे दिखा देता हूँ, एक ये रेजिस्टेंस है इसकी, एक की आप यहाँ पर भी लगा सकते हो। तो यहाँ पर आपने गैल्वेनोमीटर कनेक्ट कर दिया है, यहाँ से इसे कनेक्ट कर दो, और यहाँ पर आपका गैल्वेनोमीटर है, गैल्वेनोमीटर का अदर एंड जॉकी से है, और जो जॉकी है वो इस वायर के ऊपर आपकी स्लाइड करेगी, आगे का सर्किट यूँ का यूँ रह जाएगा सारा का सारा। तो अगर हमने दो सेलों के हमने अब इंटरनल रेजिस्टेंस निकालनी है तो व्हेन सर्किट इज ओपन, जब सर्किट ओपन है, ई एम एफ और पोटेंशियल डिफरेंस में डिफरेंस हमने इस यूनिट के स्टार्टिंग में पढ़े ही थे काफ़ी, तो ओपन अगर सर्किट है तो हमने उसमें नोट रीडिंग नोट की कि जो आपकी ई वन है उस स्टेज के ऊपर आपका बैलेंसिंग लेंथ कितनी आई, यानी नल पॉइंट इस गैल्वेनोमीटर ने कहाँ पर रिप्रेजेंट किया, तो उस लेंथ को हमने एल वन मान लिया, जो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है एल वन के, इसको डायरेक्ट कॉन्स्टेंट लगाओ तो ई वन बराबर है के इंटू एल वन। फिर हमने सर्किट को क्लोज किया, और जो ही सर्किट आप क्लोज करोगे, इस की को जो ही आप डालोगे, तो फिर एक according to Kirchhoff's loop loop rule इसमें करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा, और एक ऐसी स्टेज आ जाएगी आपकी कि जहां पर दोनों का ई एम एफ अगर आपका इक्वल हो जाएगा तो उस स्टेज के ऊपर गैल्वेनोमीटर में से कोई भी करंट आपका ड्रा नहीं करेगा, दैट इज बैलेंसिंग लेंथ। तो जब सर्किट को क्लोज किया और करंट बहना स्टार्ट हो जाएगा तो उस स्टेज के ऊपर हमने देखा कि नल पॉइंट आपकी बार कितना है, तो क्लोज सर्किट में हमने फिर पोटेंशियल डिफरेंस में देखना पड़ेगा, देखिए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ये वन की तो जरूरत ही नहीं है, यहाँ पर सीधा ये मान लिया हमने। तो लेंथ कितनी आई, बैलेंसिंग लेंथ है एल टू मान लिया। सर्किट ओपन करने से पहले सर्किट ओपन में कितनी बैलेंसिंग लेंथ थी, और सर्किट क्लोज करने के बाद जब करंट फ्लो होना स्टार्ट हुआ सर्किट के अंदर लूप रूल हमने लगा के देखा तो उस लेंथ को हमने एल टू मान लिया, यानी वी बराबर है के इंटू एल टू।
तो के को तो कैंसिल ही कर दो, कोई प्रॉब्लम है, कोई कांस्टेंट है, यानी ई बाई वी निकल के आ गया आपका L one by L two के बराबर, इक्वेशन नंबर एक आ गई। लेकिन हमने करना क्या था, यहाँ से इंटरनल रेजिस्टेंस डिटरमाइन करनी थी, और इंटरनल रेजिस्टेंस का फार्मूला हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, ई माइनस के V upon V minus के आर भी लिख सका या फिर नहीं तो आपने लिखा था ई माइनस के वी अपॉन वी इंटू में R is equal to internal resistance, एक ही चीज़ है दोनों की दोनों ये। तो ई बाई वी है, ई बाई वी है जो आपका, तो ई बाई वी के वैल्यू पुट करांगे L one by L two, तो L one by L two minus के वन इंटू में आर, तो यहाँ से इंटरनल रेजिस्टेंस निकल गया आपकी L one by L two minus के वन इंटू में आर, या फिर आप एलसीएम लेके भी सोल्व कर सको इसको कि R is equal to L one minus के L two by L two into में आर। तो इस तरह से आपने इंटरनल रेजिस्टेंस डिटरमाइन कर ली। अब इन दोनों के बीच में मैं अब कैलकुलेशन की अगर बात करना चाहूँ, वैसे लेक्चर तो सारा ही प्रैक्टिकल का है हो, फिर भी करना तो पड़ेगा। अब इसमें जब हमने दो सेलों के बीच की ई एम एफ कंपेयर की तो एक बार के वन को क्लोज करके देखा, नल पॉइंट नोट कर लिया, फिर हमने के टू को क्लोज करके देखा, नल पॉइंट नोट कर लिया, जितनी जितनी वो लेंथ थी हमने उसको डिटरमाइन कर लिया, दोनों को आपस में डिवाइड करवा दिया, तो E one by E two equal to L one by L two, यहाँ से निकल जाएगा दोनों सेलों के बीच जो ई एम एफ उसको कंपेयरिंग। अगर आपने निकालनी हो इंटरनल रेजिस्टेंस, तो इंटरनल रेजिस्टेंस अगर आप निकालोगे तो सिंपल हा है, एक बार सर्किट को ओपन करो और एक बार सर्किट को क्लोज करो। ओपन करोगे E M F balancing length note कर लो, क्लोज करोगे करंट फ्लो होना स्टार्ट हो जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस नोट करो कितनी लेंथ पे नल पॉइंट दिखा रहा है एल टू के ऊपर, दोनों को फिर डिवाइड करवा दिया तो E by V equal to L one by L two. और यहीं से हमने आगे निकाल के देखा इसका कि इंटरनल रेजिस्टेंस डिटरमाइन करनी थी, उसका रिलेशन आपके पास ये था E by V minus के वन इंटू में आर, और इसी के आधार पे, लेकिन ई बाई वी तो हम ऊपर डिटरमाइन कर चुके हैं ना ये बैलेंसिंग लेंथ से, तो हमने वैल्यू पुट कर दी इसकी, तो ये निकल जाएगी आपकी इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ सेल। और इसी तरह से एक छोटे सा अगर मैं इसी वीडियो को आगे बढ़ाऊं, अगर हमने निकालना हो पोटेंशियल डिफरेंस डिटरमाइन करना हो, अगर आपने पोटेंशियल डिफरेंस भी डिटरमाइन करना हो यहीं से, सर्किट तो है आपके पास, तो ज़्यादा लंबी वीडियो भी नहीं खींचूंगा मैं इसको। अगर पोटेंशियल डिफरेंस डिटरमाइन करना हो तो पोटेंशियल डिफरेंस तो क्लोज सर्किट में होगा, तो बैलेंसिंग लेंथ हम नोट करेंगे तो V is equal to K into L, K constant है यहाँ पर, और जो एल है आपकी वो लेंथ है, के इज नोन एज यहाँ पर पोटेंशियल ग्रेडियंट, जो प्राइमरी सर्किट आपका सेटअप करेगा। अब हमने बात करी है पोटेंशियल डिफरेंस की, यानी सर्किट होना चाहिए क्लोज। तो पहले तो हम पता लगाएंगे जब सर्किट क्लोज होगा तो फिर करंट कितना फ्लो करेगा, I is equal to I है current flowing through the circuit, तो करंट तो फिर E M F upon R plus K R, ये मेन बैटरी का ई एम एफ है, ये आर उसकी इंटरनल रेजिस्टेंस है, आर उस कंडक्टर की रेजिस्टेंस है। ओम्स लॉ हमने अप्लाई कर दिया, I is equal to V by R, यानी वी ई एम एफ के बराबर है, आर आपका आर टोटल रेजिस्टेंस क्योंकि सीरीज में है, एक कंडक्टर की रेजिस्टेंस है और यानी उस वायर की रेजिस्टेंस है, दूसरी उस सेल की है, इंटरनल रेजिस्टेंस इसको बोलते हैं, सीरीज में ऐड हो जाती है। ये एक्सप्रेशन हम पहले कर चुके हैं। तो इतना तो करंट फ्लो कर रहा है। फिर करंट फ्लो करने के कारण कितना पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है अक्रॉस द पोटेंशियोमीटर वायर, तो ये वी जो निकाल रहा हूँ मैं, ये पोटेंशियल ड्रॉप है, यानी fall of potential due to the resistive wire, resistive wire के कारण। तो फिर पोटेंशियल ड्रॉप फॉर्मूला अपना बेरा है आई इंटू में आर, क्लियर। तो V is equal to I into R. तो इतना पोटेंशियल जो है आपका वो ड्रॉप हो रहा है किसके कारण, इंटरनल रेजिस्टेंस के कारण। इंटरनल रेजिस्टेंस जो सेल की वो इतना पोटेंशियल आपका ड्रॉप करवा रही है। तो आई की वैल्यू तो आपके पास है ही, आई की वैल्यू पुट कर दो आप, तो V is equal to I यानी E upon R plus K R into में आर, तो ये निकल जाएगा आपका फॉल ऑफ पोटेंशियल या पोटेंशियल ड्रॉप। और अगर मैं निकालूं potential drop per unit length, तो दोनों तरफ हमने इसको लेंथ से डिवाइड करवा दिया। लेकिन fall of potential per unit length तो पोटेंशियल ग्रेडियंट के का बराबर होगा, V by L is equal to K. तो फिर इस वी बाई एल को हमने रिप्लेस कर दिया के के अंदर, तो K is equal to E upon R plus K R into में आर बाई एल। ये निकल गया आपका पोटेंशियल ग्रेडियंट। लेकिन हमने पोटेंशियल ग्रेडियंट नहीं, हमने वी निकालना था, पोटेंशियल डिफरेंस डिटरमाइन करना था। तो वी निकालना तो वी के इंटू में एल, तो के तो आप निकाल ही चुके हो, तो इसमें वैल्यू पुट करनी है आपने, तो V is equal to K into L, K की वैल्यू ये रही E upon R plus K R into में आर बाई एल इंटू में ये एल, तो ये निकल जाएगा इसका potential difference E upon R plus K R into R by L into में एल। ये निकल गया अब इसका पोटेंशियल डिफरेंस। अब ये एल जो है एक बैलेंसिंग लेंथ को दिखा रहा है, एक टोटल लेंथ को दिखा है। कभी कैंसिल कर दो आप, कैंसिल आप उसको नहीं कर सकते, दोनों अलग अलग वैल्यूज हैं। एक नल पॉइंट को दिखा रहा है बैलेंसिंग लेंथ को, दूसरा टोटल लेंथ है उसकी। तो ये था पोटेंशियल डिफरेंस। अगर आपने डिटरमाइन करना हो कि सर्किट शुड बी क्लोज्ड, आपने करंट फ्लो देखा, करंट कितना फ्लो कर रहा है, अब जो सेल आपने लगाई है उसकी इंटरनल रेजिस्टेंस के कारण कितना पोटेंशियल आपका ड्रॉप हो रहा है, तो आई टू आर आई की वैल्यू हमने निकाल दी और फिर उसको हमने दोनों तरफ पर यूनिट लेंथ निकाला तो लेंथ से डिवाइड करवा दिया, लेकिन वी बाई एल आपका के के बराबर हो जाएगा। के की वैल्यू निकाल दी, आपको के इंटू एल चाहिए था वी के लिए, तो फिर एल से और मल्टीप्लाई करा दिया, तो ये निकल जाएगा आपका पोटेंशियल डिफरेंस। तो इसकी हम एप्लीकेशन कर चुके हैं, अब एक लास्ट एप्लीकेशन बची है इसकी कि मीटर ब्रिज की, वो नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे।